गुलबरगा, हकीम हाजी मिर्जा इलियास बेक के आँखों के लिए दिये जाने वाली दवा नूरे नजर का कामियाफ रिजल्ट सामने आया है गुलबरगा के पेशन्स को शेहर के गुंडपा मिस्त्री रेसिडेंसी ओफ शा बजार के आँखों को कम नजर आ रहा था डॉक्टर के पास गए तो ऑपरेशन के लिए कहा था लेकिन शुगर ज्यादा होने से ऑपरेशन नहीं किया फिर हकीम मिर्जा इलियास बेक के एक महीने दवा खाने के बाद अब दिखाई दे रहा है बेलगाम के मशूर हकीम मिर्जा इलियास बेक साब अब हर मंगल के दिन अलकरीम लॉज नियर केबियन दर्गा शरीफ में सुबह आठ बज़े से शाम आठ बज़े तक पेशन्स को फ्री चेक अप करके उनको दवा दी जाती है हकीम साब की दवा अब को आम दिनों में मिलती है एफ और कॉंप्लेक्स अपोजिट नभी कैफे मोमिनपुरा मज़िद मालूमात के लिए इस मुबाइल नंबर पे राप्ता करे नाइन टू फो टू सेवेन टू जिरो त्री वन वन गोल्या लिए सब लिए कम नहीं हुआ फिर क्या करना वलके सूंसे वैटे जब एक अदमी बोले ऐसा ऐसा है पला ने ऐसा जावब जली बुटी देते आराम होता देख लो जाकर बोटकर बोले हम एक मेना पिच्चे जाकर अश्याद गोल्या लिए लेने के बाद एक मेना ह अबी तो मिलम्यम एक 20 पीट तक मेरे को आंके दिख रहे पहरे क्या था एक चार पूट पांस पूट के अंदूर में अदमया ठेरे तो चेरा नहीं दिखता था अभी एक मैना हुआ गोल्या ले रहे थोड़ा अँख को लगा ले रहे अब कहें 20 पिच्चे भी अदमी का नूर नजर के फाइदे बेहसाब हैं ये दवा के लिए मैंने तीन साल खूप मेहनत करके तीन चार लुगरी पर खर्चा करके मेरे आखों पर आजमा कर फदर इलाज से अल्ला इसमीं शिपार दिया मेरे आखों कर तजरुआ करने के बाद मेरी 22 साल के उमर में नजर का चश बिंदो कांच बिंदो जाड़ा चश्मा निकलना तिर्चा पर जाना जिन के आँखों को नजर नहीं आता दोनों आखों को वह एक साल बे आट नो में नजर आता है ये दवा हर आदमी के लिए भी चल सकते है अच्छा आदमी भी हफ्ते में एक बार लगाने से उम्र बर चश को पड़ा रहे हैं क्यों कि मुती बिंदो वाले कांज बिंदो वाले चश्मे वालों को यह दवा कम पड़ रही है ने जलन है ने तक्लिफ है रियक्शन है किया इसका इस में दवायं की कमी है फिर भी यहां पर मैं सुनेरा मुक्त का वक्त ज्याओं इसका फाइदा उठा लेना आग के मर्ज़वालों का काम है डिशंबर के आखिर के बाद मैं किसी किमत में नहीं आ सकता आप जो इलाजाता लेहीं मिलना है तो आओ मिलना है तो मिलो दुनिया के चमन में तिर किस से मिलोगी आदा मतर हो तुम्ही मेरी दुआ है जुदा होने का आप हाफिस फुदा है